Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. So guys, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं Delhi police constable की कट ऑफ मार्क्स के बारे में। कितनी कट ऑफ मार्क्स जा सकती है, कितनी कट ऑफ रह सकती है Delhi police constable exam 2020 की। तो आप सभी का 14 दिसंबर तक तो पेपर चल ही रहा है, लेकिन एक्सपेक्टेड आपके लिए कट ऑफ लेकर आया हूँ। तो ये मान लीजिए ये कट ऑफ ही लगभग रहने वाली है 95% केस में। तो आपको क्लियर कर दूँ कि ऐसा ही देखने को मिल सकता है आपको, 5% केस में बोल नहीं सकते, ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन लगभग लगभग ऐसा ही देखने को मिलेगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। हालांकि हो सकता है आपको लगे कि कट ऑफ मैं कम बता रहा हूँ, कम बताने के भी बहुत सारे कारण हैं। तो कट ऑफ कितनी जा सकती है और आप फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी या पीएफटी फिजिकल फिटनेस टेस्ट की तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, रनिंग करना स्टार्ट कर दीजिए जिन स्टूडेंट का अगर इतना स्कोर बन रहा है। और एक बात और बता दूं, काजू कतली लास्ट में मेरे को भी खिलाना, आप भी खाना और बांट देना भाई, ठीक। तो ये इस क्लास का नियम है। सिर्फ इतने मार्क्स पर ही आप लोग पास हो जाओगे। प्रत्येक पांचवा अभ्यर्थी पास होगा, तो उसका कारण क्या है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और हाँ, Delhi police constable की तैयारी करने वाले, Delhi police constable की तैयारी करने वाले वो नौजवान जो Delhi police constable में भर्ती होना चाहते हैं, इस बार भूलना मत चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि मैं आपके लिए डेली अच्छे से अच्छे वीडियो लेकर आता हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, समय न गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पहुंचते हैं अपने पेज पर। सो गाइस, अब आ चुका हूं मैं अपने पेज पर। दिल्ली पुलिस कॉम, Delhi police constable का जो कंपटीशन है वो कितना है वो देखते हैं। देखिए, कुल पदों की संख्या की अगर बात करें तो 5846 पदों पर ये रिक्तियां निकली हुई हैं। वैकेंसी पाँच हज़ार, आठ, पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस यानी कि अट्ठावन सौ छियालीस पदों पर है। अगर फिजिकल के लिए बात करें तो ट्वेल्व मल्टीपल, ट्वेल्व मल्टीपल कितना होगा, तो ट्वेल्व का अगर मल्टीपल कर दिया जाए कितने से, हाँ, फिजिकल के लिए अगर बात करें तो 12 मल्टीपल यानी कि एक सीट पर, एक सीट पर लगभग लगभग 12 लोगों को पास किया जाएगा। कितने लोगों को भैया? 12 लोगों को पास किया जाएगा एक सीट पर, यानी कि अट्ठावन सौ छियालीस में अगर हम 12 का गुणा करते हैं तो ये हमारा निकल के आएगा सत्तर हज़ार एक सौ बावन के करीब। तो फिजिकल के लिए अगर बात करें तो फिजिकल के लिए लगभग लगभग कितने स्टूडेंट होंगे जो इसमें क्लियर होंगे, तो क्लियर होंगे लगभग लगभग सत्तर हज़ार एक सौ बावन कैंडिडेट लगभग लगभग इसमें पास होंगे। किसके लिए होंगे? सिर्फ और सिर्फ पीएफटी के लिए होंगे भैया। फिजिकल फिटनेस टेस्ट, आपकी हाइट देखी जाएगी, आपकी रनिंग देखी जाए, रनिंग होगी, आपके जो सिटअप्स वगैरह हैं वो देखा जाएगा। तो लगभग लगभग एक सीट पर 12 कैंडिडेट को पास किया जाएगा और कुल मिलाकर सत्तर हज़ार एक सौ बावन के करीब स्टूडेंट बैठते हैं, लगभग इतने स्टूडेंट को पास किया जाएगा। अब बात करें भैया कंपटीशन कितना है, तो आप लोग बोल रहे हो कि कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा है। कुल मिलाकर अगर बात करें तो 20 लाख इसमें फॉर्म भरे गए हैं। कितने लाख फॉर्म भरे गए हैं भैया? 20 लाख फॉर्म भरे गए हैं। सत्तर हज़ार एक सौ बावन पर स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे तो सत्तर हज़ार एक सौ बावन का अगर भाग लगाएंगे तो कुल मिलाकर 28 स्टूडेंट इसमें ऐसे हैं जो कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट को भी क्लियर कर जाएंगे। कितने स्टूडेंट होंगे जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट को भी क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर बात करें तो इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा और सबसे बड़ा जो मैं मानता हूँ मेडिकल एग्जामिनेशन, जो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है ये अपने आप में सबसे बड़ा पार्ट होता है मेरे हिसाब से इस वैकेंसी का। तो वहाँ पर तो ये मान लीजिए बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं, किसी का हाथ टेढ़ा होगा भैया, किसी का घुटना टेढ़ा होगा, तो किसी के हाथ में उंगली के में निशान बना हुआ है, तमाम चीज़ें वहाँ पर देखने को मिलती है मेडिकल के अंदर। तो बहुत सारे कैंडिडेट इसमें भी डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। अब बात करें कट ऑफ मार्क्स कितनी जा सकती है, तो Delhi police constable cut off 2020 with normalisation के थ्रू बता रहा हूं आपको। ये क्या है, एक्सपेक्टेड है भैया, इसमें लिखना भूल गए हम, ये कितनी कैसी है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स है, ये रियल कट ऑफ मार्क्स नहीं है, यानी कि हम अनुमानित बता रहे हैं इतनी जा सकती है। पिछली बार की बात करें तो मेल कैंडिडेट के लिए लगभग 77 प्लस यहाँ पर देखने को मिली थी, लेकिन इस बार जो कट ऑफ है, जिनका स्कोर अगर 70 प्लस भी हो रहा है, जिनका स्कोर 70 प्लस हो रहा है, 70 भी हो रहा है, तो मैं बोल रहा हूं कि भैया अपनी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की तैयारी करना शुरू कर दो। 70 तक अगर किसी का स्कोर आ रहा है, 70 से कम भी है, एक दो नंबर अड़सठ है, सड़सठ है, तो वो भी अपनी तैयारी करना बिल्कुल मतलब ढीले में ना लें, क्योंकि ये दिल्ली पुलिस का फिजिकल है भैया, यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग फेल हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा लोग फिजिकल एफिशिएंसी की टेस्ट के अंदर फेल हो जाते हैं। तो यहाँ पर जब स्टूडेंट फेल हो जाएंगे तो आप एक बात बताइए कि यहाँ पर अगर कुल स्टूडेंट ये तो सत्तर हज़ार इसमें से किसके किस फिजिकल के लिए गए, अब सत्तर हज़ार का भाग लगाया फिजिकल के लिए इसमें, तो कितने निकलते हैं, अट्ठाईस स्टूडेंट निकलते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट फिजिकल में मेडिकल में भी निकलेंगे। तो कुल मिलाकर अगर बात करें तो मेल कैंडिडेट के लिए टायर वन जो आपका एग्ज़ाम है उसकी कट ऑफ सत्तर प्लस रहने के चांसेस हैं, और फीमेल कैटेगरी के लिए अगर बात करें तो सिक्सटी प्लस स्कोर किसी का बन रहा है तो मेरे हिसाब से उसका स्कोर बहुत अच्छा बन रहा है, उनके आने के चांसेस इसमें बहुत ज़्यादा बनते हैं। तो फ्रेंड्स बिल्कुल समय ना गवाइए और अपनी पीएफटी को स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि फिर आपको समय नहीं मिलेगा और आप अपनी पीएफटी की तैयारी अच्छे से नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर भी बहुत सारे स्टूडेंट डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, अच्छा खासा लेवल का पीएफटी रहता है। तो कट ऑफ मैंने बता दिया आपकी, अगर किसी का 70 तक बन रहा है या फीमेल कैटेगरी में 60 प्लस बन रहा है तो बहुत अच्छा स्कोर माना जा सकता है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कल एक और वीडियो लेकर आऊँगा, उसके अंदर आपको जनरल की कट ऑफ, ईडब्ल्यूएस की cut off, OBC, SC, ST की कट ऑफ इस तरीके से बताने वाला हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.